अगर आपको मूर्त रूप में किसी की पूजा करनी ही है तो फिर किसी पत्थर की पूजा करने से अच्छा ये है कि 5 प्रकार के चेतन मूर्ति हैं उनकी पूजा की जाए। तो संत तुकाराम जी ने उन 5 चेतन मूर्तियों की व्याख्या करते हुए कहा, माता, पिता, आचार्य, अतिथि और गुरु सचेतन मूर्ति। कह रहे माता, पिता, आचार्य, अतिथि और गुरु, ये 5 चेतन मूर्ति है। अगर इनके शरण में जाओगे, उनकी सेवा करोगे तो हो सकता है सच्चे गुरु की सेवा कर रहे हो, या फिर माता पिता ज्ञानी हैं तो तुम्हें सही उपदेश दे करके, सही ज्ञान दे करके तुम्हें मुक्ति के मार्ग पर ले जा सकते हैं, तुम्हें धर्म के और साधना के मार्ग पर आगे ले जा सकते हैं। और जब तक पत्थर की पूजा करते रहोगे तब तक इसी तरह से जड़ता को ही प्राप्त होते रहोगे। अभी भी लोग तर्क देंगे वही भावना वाली कि मूर्ति का भाव करना चाहिए, मूर्ति में परमात्मा का भाव करना चाहिए। कुछ लोग उस मूर्ति को आधार मानते हैं, कहते हैं कि मूर्ति हमें ध्यान करने का आधार देती है। जो वस्तु जैसा है ही नहीं वैसा आधार लेकर के क्या करना है। फिर कुछ लोग बोलते हैं कि मूर्ति पूजा अध्यात्म की पहली सीढ़ी है। बिल्कुल दोनों बिल्कुल विपरीत चीज है। मूर्ति पूजा बाह्य आंख का विषय है और परमात्मा प्राप्ति अंतरात्मा की तरफ बढ़ने का विषय है, अंदर की तरफ बढ़ने का विषय है, ध्यान की तरफ बढ़ने का विषय है। तो दोनों सीढ़ियाँ, ये मूर्ति पूजा परमात्मा की तरफ ऊपर बढ़ने की सीढ़ी ना होकर के ये नीचे की ओर जाने की सीढ़ी है। सीढ़ी तो है लेकिन ये जहाँ आप हैं वहाँ से भी नीचे की तरफ ले जाने वाली सीढ़ी है। ये अध्यात्म की पहली कक्षा नहीं है, ये तो बिल्कुल भौतिकता की तरफ ले जाने की कक्षा है। कोई भी मंदिर जहाँ पर मूर्ति रखी जाती है और उसकी पूजा होती है, आप अभी भी देख लीजिए व्यवहारिक रूप में आज ऐसे ऐसे, क्योंकि सोशल नेटवर्किंग साइट का ज़माना है, आज इंटरनेट है, ऐसे ऐसे वीडियो उपलब्ध होते हैं, मूर्तियाँ हैं और कोई भी मंदिर इससे अछूता नहीं है। ऐसा ये कोई ना कहे कि नहीं हमारे मंदिर में ऐसा नहीं होता। जितने भी जगह पर जहाँ पर कोई जड़ वस्तु रखी जाती है और उनकी पूजा होती है, वहाँ लोग आते हैं, लोग आकर के चढ़ावा चढ़ाते हैं, लोग आकर के वहाँ पर फिल्मी धुन में बने हुए भजन में या फिर गाने में नाचते हैं, या फिर भजन की ही बात नहीं, पूरी तरह से जो गाना होता है भौतिक, वहाँ पर भी ऐसे नाचते हैं। मैंने देखा है, अपनी आंखों से देखा है मैंने, देवी के नाम पर जागरण करते हैं और माता के नाम पर जागरण के नाम पर और गाने में नाचते हैं, और ऐसे अश्लील तरह से नाचते हैं जैसे कि शादी विवाहों में कोई नाच रहा हो।
लौकिक कोई विवाह भी होना होता है तो वहाँ पर भी कोई इस तरह से नहीं नाचता, लेकिन देवी का मंदिर बोलते हैं जिसको जगत जननी बोलते हैं, जहाँ भक्ति के लिए जाया जाता है, वहाँ लोग ऐसे नाचते हैं। या फिर किसी की भी मूर्ति हो उसके सामने लोग इस तरह से नाचते हैं। और प्राचीन काल में जो देवदासियों की प्रथा थी वह भी प्राचीन काल में भी इस बात का एक उदाहरण है कि उन मूर्तियों के आगे लोग नाचा करते थे। अब उनको देखने के लिए लोग जाते हैं, अपनी वासना की पूर्ति के लिए जाते हैं, अपनी आंखों की इच्छा की पूर्ति के लिए लोग ऐसे जगह पर जाते हैं। अधिकांश लोग, सबकी मैं बात नहीं कर रहा, अधिकांश लोग इस तरह की घटनाओं के लिए जाते हैं। अब आगे छत्रपति शिवाजी के जो गुरु थे समर्थ गुरु रामदास, वो भी अपने प्रसिद्ध ग्रंथ दासबोध में कहते हैं कि मनुष्यों के अंदर अभी ये दोष है कि वे परमात्मा का ध्यान छोड़ कर के अनात्मा अर्थात जड़ मूर्ति का ध्यान करने लग जाते हैं, किंतु वास्तव में मूर्ति के द्वारा परमेश्वर का ध्यान ही नहीं कर पाते, क्योंकि मूर्ति का ध्यान करते समय इनको अनेक प्रकार की मूर्तियां दिखने लगती है। आप कौन सी मूर्ति का ध्यान करेंगे, किसको आधार बनाएंगे? आप कहते हैं कि मूर्ति परमात्मा को पाने का आधार होता है, आप किसको आधार बनाएंगे जबकि आपके सामने हजारों तरह की मूर्तियां हो, जो कि उपासक के साधक के मन को डामाडोल करती है और उल्टा कष्ट देने का कारण बनती है। अब उन्होंने दासबोध में ही एक और जगह पर लिखा कि मूर्ति पूजकों के सामने जहां बहुत सारी कठिनाइयां उपस्थित होती है, वहीं वो लोग परमात्मा को शरीरधारी कल्पना करने लगते हैं। अब उस समय में उनके मन में अनेक प्रकार के विचार उठने लगते हैं कि यदि परमात्मा ने देह धारण की होगी तो देह योग के कारण भोग, त्याग और विपत्ति में भी फंसा होगा। और उसी जगह पर, उसी दासबोध ग्रंथ में एक जगह पर लिखते हैं, धातु पाषाण मृत्तिका चित्रलेख काष्ठ रेखा तेथे दैव कैचा मूर्खा भ्रांति पड़ली। वो कहते हैं कि हे मूर्ख, धातु, पत्थर, मिट्टी, चित्र और काठ में अर्थात लकड़ी में परमेश्वर कहाँ है? तू भ्रम में उनकी पूजा में लगा है। इसी तरह से संत ज्ञानेश्वर ने गीता के ऊपर ज्ञानेश्वरी नाम की ओवी नाम की कविता में भाष्य किया है, जो कि प्रसिद्ध है। और उसमें उन्होंने लिखा कि जैसे कांजी पीकर अमृत का फल प्राप्त करना चाहे, उसी प्रकार नासवान मूर्ति आदि स्थूल पदार्थों में अपने चित्त को ईश्वर समझ करके लगाते हैं और उसमें ईश्वर को देखना चाहते हैं, तो वैसे ही वह प्रयास विफल होता है जैसे कोई व्यक्ति कांजी पी करके अमृत का फल पाना चाहता है और उसका प्रयास विफल होता है। इसी तरह से एक संप्रदाय है दक्षिण भारत में लिंगायत, उसके संत बसवेश्वर जी कहा करते थे कि एक ईश्वर के सिवाय कोई दूसरा देवता नहीं है, छोड़ो छोड़ो, अन्य देवी देवताओं का विचार करना भी पाप है। एक परमेश्वर के सिवाय अन्य काल्पनिक देवी देवताओं का स्मरण करना पाप है, व्यभिचार है। एक ईश्वर ही हमारा पूजनीय है और वो हमारे हृदय में रहा करता है।
दक्षिण भारत में एक बहुत बड़े योगियों में से एक योगी हुए शिवा किवर। उन्होंने लिखा कि मंत्र पढ़ते हुए मूर्ति की परिक्रमा करने से क्या लाभ, जबकि परमात्मा तो हमारे अंदर ही विराजमान है। जिस पात्र में हम भोजन पकाते हैं वो पात्र उस भोजन का स्वाद नहीं जानता। इसी तरह से जिस मूर्ति की मनुष्य ने स्थापना की है वो बोलती तक नहीं है। इसी तरह से दक्षिण भारत के एक और आचार्य मणिक्क वाचकर ने मूर्ति पूजा का खंडन करते हुए लिखा कि क्या जो ईश्वर इतना प्रिय है वह पत्थर और धातु को अपना निवास स्थान बना सकता है? मुस्लिमों के द्वारा मंदिरों तथा मूर्तियों के निरंतर विध्वंस के कारण न केवल विवेक धारण किया हुआ Hindu समाज अपितु जनसाधारण भी बहुदेववाद और मूर्ति पूजा की निसारता का प्रत्यक्ष अनुभव करने लगा था। और ऊपर जिन साधुओं का उदाहरण दिया गया वो उस विचारधारा का स्पष्ट प्रमाण है। इन संत मतों का भी उस समय देश पर अच्छा प्रभाव पड़ा। सिखों का जो संगठन है और महाराष्ट्र के तत्कालीन उत्कर्ष में भी उनका अच्छा योगदान रहा। उस समय हिंदुओं का इतिहास कुछ भिन्न ही लिखा जाता। अगर 1000 वर्ष पहले जो Hindu थे वह मूर्ति पूजा से अगर संभल गए होते। एक बात यह भी थी कि ये जो समस्त संत थे, भक्त थे, महात्मा थे, ये उच्च कोटि के विद्वान नहीं थे। ये प्रायः वैदिक संस्कृत साहित्य से अनभिज्ञ थे, जबकि इनमें से बहुत तो संस्कृत भाषा को जानते भी नहीं थे। इन्हें वैदिक एकेश्वरवाद की उपासना विधि का भी पूरा ज्ञान नहीं था। न इनमें बुद्ध जी जैसी तपस्या थी और न शंकर जी जैसा पांडित्य था। इसीलिए इनका प्रभाव सीमित रहा। अगर इनमें बुद्ध जी जैसा तप का बल होता, इनमें शंकराचार्य जी जैसा पांडित्य होता, तो फिर वो पूरे भारतवर्ष में अपने सिद्धांत का प्रचार कर देते। लेकिन फिर भी इन्होंने अपनी अपनी शक्ति और सामर्थ्य के अनुसार सुधार का कार्य किया। उसके बाद समय आता है संत मत के बाद मूर्ति पूजा और फिर वर्तमान सुधार काल, अर्थात वर्तमान में किस तरह से सुधार हुआ। क्योंकि मुस्लिम सत्ता के पतन होने के बाद में भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना हो गई। अंग्रेजी राज्य की स्थापना के कारण देश में एक बार फिर से उथल पुथल हुई, लेकिन इस बार शीघ्र ही शांति स्थापित हो गई, क्योंकि पहले 1000 वर्ष तक लगभग पूरा भारतवर्ष गुलाम रहा था, जबकि अंग्रेजों द्वारा धार्मिक स्वतंत्रता की घोषणा ने 1000 वर्ष के पश्चात हिंदुओं को धर्म के विषय में सोचने समझने का मौका दिया। यूरोप के जातियों के आगमन के साथ में ईसाई पादरियों का भी इस देश में पदार्पण हुआ। मुगल साम्राज्य के समय में ही इन्होंने हर प्रकार से अलग अलग जगहों पर अपना प्रचार शुरू किया था। इनका कार्यक्षेत्र पहले दक्षिण भारत में स्थित प्रांत था और उसके बाद में वहाँ के जो सवर्ण हिंदुओं से पीड़ित असवर्ण जातियाँ थी, अर्थात जो Hindu अपने आप को जातिगत रूप से श्रेष्ठ कहते थे, उनसे जिनको छोटी जाति समझी जाती थी वो पीड़ित थे और ईसाइयों ने उन्हें अपने मत में मतांतरित किया, अपने मत में परिवर्तित किया। अब अंग्रेजों ने जैसे ही राज्यरूढ़ हुए, तो अंग्रेज के राज्यरूढ़ होने के बाद यूरोप से अनेक ईसाई मिशनरियों ने भारत में आकर के प्रचार केंद्र स्थापित किया। उन्होंने जगह जगह पर मिशनरी स्कूल खोले। अंग्रेजी भाषा की शिक्षा के साथ साथ में ईसाई धर्म और वहाँ की सभ्यता यहाँ के लोगों को सिखाना शुरू कर दिया। राज्य की ओर से ईसाई धर्म पर प्रचार में कोई सीधा सहयोग तो नहीं था, लेकिन मिशन स्कूल और अस्पताल के माध्यम से जो धन मिलता था वो उस धन को ईसाई मिशनरियों को आर्थिक सहायता के रूप में दी जाती थी। परिणाम क्या हुआ कि इन शिक्षणालयों के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से Hindu समाज धीरे धीरे ईसाई धर्म में प्रभावित होने लगा, क्योंकि वो शिक्षित थे और शिक्षित होने की वजह से वो मूर्ति पूजा को नहीं मानते थे और अवतारवाद को नहीं मानते थे। और हिंदुओं में Veda का सही ज्ञान देने वाला, एक परमात्मा के विषय में बताने वाला उस समय कोई नहीं था। इसीलिए धीरे धीरे करके वो ईसाई होते गए। अब उस समय क्योंकि Hindu धर्म जो कि पौराणिक विचारधाराओं का एक पिंजर मात्र था, वो अपने आप को Hindu कहने से भी हीन भावना रखते थे, अपने आप को छोटा समझने लग गए थे। पौराणिक धर्म का सबसे निर्मल स्थान ही मूर्ति पूजा थी। और चूंकि 16वीं शताब्दी में Martin Luther king ने जो प्रोटेस्टेंट मत चलाया था, उसकी वजह से ईसाई मूर्ति पूजा नहीं करते थे। इसीलिए उन्होंने क्या किया, भारतवर्ष में आकर के अपने मत का प्रचार करने के लिए सबसे पहले उस मूर्ति पूजा रूपी केंद्र में ही अपना प्रहार किया। अब बंगाल के जो उस समय के सुप्रसिद्ध सुधारक थे, जिनका नाम था राजा राममोहन राय, उन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की। उन्होंने Hindu जाति को मूर्ति पूजा के अंधविश्वास से निकालने का प्रयास किया। राजा राममोहन राय अंग्रेजी, अरबी और संस्कृत के अच्छे विद्वान थे। उन्होंने अपने लेखों में मूर्ति पूजा का विद्वतापूर्ण और युक्तियुक्त खंडन किया। उस समय उन्होंने अनेक उदाहरण लिखे थे, लेकिन उनमें से केवल दो उदाहरण हम आप लोगों के सामने प्रस्तुत करते हैं। उन्होंने लिखा, उन्होंने अंग्रेजी भाषा में लिखी है, कहते हैं, many learned Brahmans are perfectly aware of the absurdity of idolatry and are well informed of the nature of the purer mode of divine worship. वो कहते हैं कि बहुत से ब्राह्मण विद्वान मूर्ति पूजा की निस्सारता और ब्रह्म उपासना की अधिक संगति और शुद्ध विधि से भली भांति प्रचलित हैं। But as in the rites, ceremonies and festival of idolatry they find the source of comforts and fortunes. They not only never fail to protect idol worship from all attacks, but even advance and encourage it in the utmost of their power. वो कहते हैं कि ये इसीलिए मूर्ति पूजा संबंधी परिक्रियाएं और उत्सव उनके लिए प्रत्येक प्रकार की सुविधाएं और धन उपार्जन करने का साधन होते हैं। इसलिए ये केवल मूर्ति पूजा का समाधान करने के लिए तत्पर नहीं रहते, अपितु अपने सामर्थ्य के अनुसार उसके प्रचार और प्रोत्साहन में भी अपनी सारी शक्ति लगा देते हैं। उन्होंने उदाहरण दिया कि आधे से अधिकतर ब्राह्मण और अधिकतर पंडित इस बात को जानते हैं कि मूर्ति पूजा में कोई सार नहीं है, लेकिन धन उपार्जन के कारण ये उसका समर्थन करते हैं। फिर राजा राममोहन राय अपनी आत्मकथा में एक जगह पर लिखते हैं, the ground which I took in all my controversies was not that of opposition to Brahmanism but to a perversion of it, and I endeavoured to show that the idolatry of the Brahmins was contrary to the practice of their ancestors and the principles of the ancient book and authorities which they profess to revere and obey. मैंने अपने समस्त विवादों में ब्राह्मण धर्म का कहीं विरोध नहीं किया, अपितु उसके विपरीत यही सिद्ध करने का यत्न किया कि ब्राह्मण धर्म की मूर्ति पूजा उसके पूर्वजों, प्राचीन धर्म ग्रंथ एवं उन प्रमाणों के विपरीत है जिन्हें वे अपने लिए मान्य और आदरणीय समझते हैं। राजा राममोहन राय के पश्चात ब्रह्म समाज और उसके नेताओं ने बंगाल प्रांत में अच्छा सुधार कार्य किया। राजा राममोहन राय ने उनके जो उत्तराधिकारी थे ब्रह्म समाज के नेता, नवागंतुक ईसाई धर्म और पाश्चात्य सभ्यता के प्रभाव से नहीं बच सके। इसलिए ब्रह्म समाज विशुद्ध भारतीय संस्कृति का पोषक तत्व नहीं रहा और पाश्चात्य सभ्यता के प्रवाह में बह गया, इसीलिए वो बंगाल से आगे नहीं बढ़ सका। इसके बाद महामान्य गोविंद रानाडे ने प्रार्थना समाज की स्थापना की और उन्होंने महाराष्ट्र में मूर्ति पूजा के विरुद्ध प्रशंसनीय कार्य किया, लेकिन उनकी अवस्था भी कुछ कुछ ब्रह्म समाज की जैसी ही हो गई और वह भी मुंबई के अंग्रेजी शिक्षित समुदाय तक ही सीमित रहा और आज भी उसका नाम अधिक सुनने में नहीं आता है। ठीक इसी समय में सामाजिक क्रांति के तट पर जब भारतवर्ष खड़ा था और ईसाई धर्म पश्चिमी देशों की संरक्षता में यहाँ अपने पैर फैला रहा था, एक तीसरे ज्ञानी महापुरुष हुए स्वामी दयानंद सरस्वती जी। उन्होंने अन्य संत और महात्माओं से, जिनका कि हमने पहले उल्लेख किया, जिनकी कई विशेषताएं थी, स्वामी दयानंद सरस्वती विशुद्ध भारतीय संस्कृति के उपासक थे और उनकी समस्त शिक्षा दीक्षा भारत की प्राचीन संस्कृत भाषा के आधार पर हुई थी, प्राचीन गुरुकुल पद्धति के आधार पर हुई थी, जिसके कारण वो भारत की संस्कृति से ओतप्रोत थे।
अब उनको ये बोध किस प्रकार हुआ स्वामी दयानंद सरस्वती जी को, ये बात तो हम पहले दिन की चर्चा में कह चुके हैं कि जब 13 वर्ष की उनकी आयु थी और शिवालय में जब वो जागरण कर रहे थे तो वहाँ किस तरह से दयानंद सरस्वती जी अपने शब्दों में कहते हैं कि जब मैं मंदिर में अकेला जाग रहा था और कई चूहे बाहर निकल करके महादेव जी के पिंडी के ऊपर दौड़ने लग गए। बीच बीच में उन पर जो चावल चढ़ाए गए थे उनको खाने लग गए। उनको जब मैं देख रहा था, देखते देखते मेरे मन में विचार आया कि जिस महादेव की मूर्ति की कथा बताई जाती है, जिसने प्रचंड पाशुपत अस्त्र की जिसकी कथा बताई जाती है, जिस महादेव के विशाल वृषभ अवरोहण की कथा कल सुनी थी मैंने, क्या वास्तव में ये वही महादेव हैं? मैंने सोचा कि यदि यथार्थ में ये वही प्रबल प्रतापी और दैत्यों का विनाश करने वाले महादेव हैं तो अपने शरीर पर से इन छोटे मोटे चूहों को क्यों नहीं हटा सकते? और इस प्रकार की चिंता में मेरा मस्तिष्क घूमने लग गया और मैं अपने आप से पूछने लग गया कि जो चलते फिरते हैं, खाते पीते हैं, हाथ में डमरू धारण करते हैं, त्रिशूल धारण करते हैं, मनुष्यों को श्राप दे सकते हैं, क्या ये वही देवता हैं जो मेरे सामने उपस्थित हैं? और इस घटना ने उनके मन में मूर्ति पूजा के विश्वास को हटा दिया और उन्होंने अपने पूरे जीवन में मूर्ति पूजा का विरोध किया। जब उन्होंने स्वामी विरजानंद जी से शिक्षा ली, शिक्षा लेने के बाद में दीक्षा, गुरु दक्षिणा का समय आया तो गुरु दक्षिणा के समय में जो उन्होंने बात कही गुरु जी ने कि तुम वैदिक धर्म को संपूर्ण भारतवर्ष और भारतवर्ष के बाहर प्रचार करोगे, आजीवन उन्होंने उसका पालन किया। उन्होंने अपने प्रगाढ़ विद्या से और तप के बल से पंजाब से लेकर के मुंबई तक और काठियावाड़ से लेकर के बंगाल तक समस्त भारत को एक बार के लिए तो हिला दिया। उनके ज्ञान के सामने, उनके प्रबल तर्कों के सामने टिकने वाला कोई नहीं था। उन्होंने अकाट्य तर्क से और प्रमाणों से विपक्षी को नतमस्तक कर दिया। उनके तर्क और शास्त्रार्थ से घबरा करके विरोधियों ने तो यहाँ तक कहना शुरू कर दिया कि दयानंद जी को सिद्धि प्राप्त है। दयानंद जी ने मूर्ति पूजा के विषय में अनेक शास्त्रार्थ किए और संस्कृत विद्या के गढ़ काशी को भी अपने विद्याबल और वाग्मिता से अनेक बार हिला दिया। इस तरह से उन्होंने मूर्ति पूजा का जगह जगह पर विरोध किया और उनकी मूर्ति पूजा खंडन से प्रभावित होकर के अनेक जगहों पर लोगों ने अपनी अपनी देव मूर्तियों को गंगा में प्रवाहित करना शुरू कर दिया। को दयानंद जी को अनेक प्रकार से प्रलोभन भी दिया गया कि यदि वो मूर्ति पूजा का खंडन ना करें तो उनको एक मठ दे दी जाएगी अथवा समस्त Hindu लोग उन्हें अपना नेता स्वीकार कर लेंगे। लेकिन दयानंद सरस्वती जी का उत्तर था कि मैं तुम्हारी इच्छा पूरी करूं या फिर ईश्वरीय आज्ञा का पालन करूं। उन पर कई बार हमला भी हुआ, कई बार विष भी दिया गया, लेकिन फिर भी उन्होंने मूर्ति पूजा की खंडन नहीं की।
पादरी के.जे. लुकस ने दयानंद जी के व्याख्यान को, जो कि सन 1877 में हुआ था फर्रुखाबाद में, उसे सुन करके लिखा दयानंद सरस्वती जी के बारे में कि वो मूर्ति पूजा के विरुद्ध इतने स्पष्ट बल और विश्वास के साथ बोलते थे कि फर्रुखाबाद की जनता की ओर से उनका हार्दिक स्वागत किया गया। मुझे उनका कथन स्मरण है कि जब उनसे एक बार पूछा गया कि यदि आपको तोप के मुंह पर रखकर आपसे कहा जाए कि यदि तुम मूर्ति को मस्तक नहीं झुकाओगे तो तुमको तोप से उड़ा दिया जाएगा, तो आप क्या कहेंगे? स्वामी जी ने उत्तर दिया, मैं कहूँगा कि उड़ा दो। तो उन्होंने मूर्ति पूजा की कड़ी आलोचना की। इसी तरह से उन्होंने मूर्ति पूजा का दोष गिनाते हुए अनेक प्रकार के दोष गिनाए। वो कहते हैं कि साकार जो मूर्ति होती है, जो जड़ पत्थर की बनती है, उसमें कभी भी मन इकट्ठा नहीं हो सकता, मन केंद्रित नहीं हो सकता, क्योंकि उसके अनेक अवयवों में मन भटकता रहता है। दूसरा नुकसान उन्होंने बताया कि उसमें करोड़ों रुपए मंदिर में व्यय करते हैं और लोग दरिद्र होते हैं और उससे प्रमाद होता है। स्त्री पुरुषों का मंदिर में मेला लगता है और उसमें उससे व्यभिचार बढ़ता है, लड़ाई बखेड़ा और रोग इत्यादि फैलते हैं। और चौथा बताया कि लोग उसी को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का साधन मानते हैं। मूर्ति पूजा करने को ही धन का साधन मानते हैं, मूर्ति पूजा करने को ही लौकिक कामनाओं की पूर्ति का, अर्थ का और मुक्ति का साधन मानते हैं और फिर किसी भी प्रकार का पुरुषार्थ नहीं करते, जिससे कि मनुष्य जन्म व्यर्थ में चला जाता है। पांचवा उन्होंने नुकसान गिनाया, कहते हैं कि नाना प्रकार के अलग अलग प्रकार के स्वरूप बनाने से पुजारियों का ही आपस में एक मत नहीं होता है। जैसे हमने तीसरे दिन या चौथे दिन की चर्चा में भी स्पष्ट कहा था कि उन मूर्ति पूजाओं के संबंध में जो पुराण लिखे गए हैं उन पुराणों में भी आपस में एक मत नहीं है। देवी भागवत तीनों ब्रह्मा विष्णु महेश की पूजा को नीच घटना बताती है। शिव पुराण में शिव जी की महिमा और बाकी लोगों की निंदा की जाती है। विष्णु पुराण में विष्णु की महिमा और बाकी लोगों की निंदा की जाती है। तो इसी तरह से पुजारी भी आपस में एक मत नहीं हो पाते, इसलिए विरुद्ध मत में चलते हैं, आपस में फूट बढ़ाते हैं और आपस में फूट बढ़ने से, जैसे अंग्रेज़ों का नियम था डिवाइड एंड रूल का, फूट डालो और राज करो का, और जैसा नुकसान पहले से ही लगभग 1300-1400 वर्ष पहले से ही भुगतते आ रहे हैं, वैसा नुकसान भुगतना पड़ता है। इसी तरह से छठा उन्होंने कहा कि उसी के भरोसे शत्रु का पराजय मानते हैं। जैसे कि सोमनाथ के मंदिर पर जब हमला हुआ तो वहाँ के पुजारियों ने कहा कि महादेव जी अभी कार्तिकेय या फिर अपने किसी सेनापति को भेज देंगे, तो लोग उसी का भरोसा करते हैं और अपना विजय मानते हैं, जिसकी वजह से उनका पराजय होकर के राज्य परतंत्र हो जाता है, धन का समस्त सुख उनके शत्रुओं के हाथ में चला जाता है और फिर स्वयं पराधीन होकर के कुम्हार के गधे की तरह शत्रुओं के वश में होकर अनेक प्रकार से दुख पाते हैं। जैसा कि मोहम्मद बिन कासिम के समय में हुआ था, यहाँ से लाखों लोगों को उसने अफगानिस्तान ले जा करके 2-2, 2.5-2.5 रुपए में बेचा था। सातवां, जब कोई किसी को कहता है कि हम तेरे बैठने के आसन व नाम पर पत्थर धरते हैं, तो वो जैसे ही क्रोधित होता है, वैसे ही जो परमेश्वर का उपासना स्थान अर्थात हृदय है, उस हृदय को अगर हम पत्थर की मूर्तियां का स्थान बना देते हैं तो फिर वह परमात्मा उनका नाश क्यों नहीं करेगा। आठवां उन्होंने लिखा कि भ्रांत होकर के लोग अलग अलग मंदिरों में घूमते हैं और दुख पाते हैं, धर्म संसार और परमार्थ का काम नष्ट करते हैं, चोर इत्यादि से पीड़ित होते हैं, ठगों से ठगे जाते हैं। नौवां उन्होंने लिखा कि अधिकांश पुजारी जिनको धन दिया जाता है वो उन धनों का दुरुपयोग करते हैं। दावा के साथ में कहा जा सकता है आज ऐसे अनेकों मंदिर, आज ऐसे अनेकों मठ और अनेकों ऐसी संस्थाएं सरकार की नज़र में आती जा रही है जिसके बारे में आप प्रत्येक दिन समाचार पत्रों में पढ़ते हैं, प्रत्येक दिन आप टेलीविज़न चैनलों में देखते हैं कि कैसी कैसी घटना हो रही है, इसका कारण क्या है। उन्होंने लिखा कि दुष्ट पुजारियों को धन देते हैं, वे उस धन को वेश्यागमन, परस्त्रीगमन, मद्य, मांसाहार और लड़ाई बखेड़ों में व्यय करते हैं। ये सत्य है। और उससे क्या होता है, दाता का जो सुख है वो मूल से नष्ट होकर चला जाता है। इसी तरह से माता पिता इत्यादि जो सम्माननीय लोग हैं, 10वां नुकसान बताया, कह रहे माता पिता आदि जो सम्माननीय लोग हैं उनका तो अपमान करते हैं और पत्थर की मूर्तियों का मान करते हैं, जिससे कि वो कृतघ्न कहलाते हैं। कृतघ्न का मतलब बोलचाल की भाषा में एहसान फरामोश कहा जाता है। 11वां उन्होंने कहा कि उन मूर्तियों को कोई अगर तोड़ता है या फिर चोर ले जाता है तो फिर हा हा करके रोते हैं और दुख पाते हैं। अगर वो मूर्ति आपकी रक्षा करने में समर्थ होती तो चोरों से स्वयं की रक्षा क्यों नहीं कर सकती थी। 12वां नुकसान बताया, कह रहे पुजारी परस्त्रियों के संगत में रहते हैं और पुजारी पर पुरुषों के संगत में रह करके प्रायः अधिकतर दूषित हो जाते हैं। इसी तरह से उन्होंने लिखा, जड़ का ध्यान करने वाले की आत्मा भी जड़ बुद्धि हो जाती है, क्योंकि जिसका ध्यान किया जाता है उसका गुण कर्म स्वभाव अंतस्करण के द्वारा आत्मा में अवश्य आता है। इसी तरह से कहते हैं कि परमात्मा ने सुगंधि युक्त पुष्प आदि पदार्थ वायु और जल के दुर्गंध निवारण के लिए बनाए हैं। उनको पुजारी जी तोड़ तोड़ करके न जाने उन पुष्पों की कितने दिन तक सुगंधि आकाश में फैल सकती थी, उसको समय से पहले तोड़ते हैं और उसका सुगंध मध्य में ही नाश कर देते हैं और वही फूल कीचड़ इत्यादि के साथ मिलकर के दुर्गंध उत्पन्न करते हैं। पत्थर में चढ़े हुए फूल, चंदन, अक्षत, दूध इत्यादि सब मिट्टी के संयोग में होने से कुंड में आकर के गिरते हैं, सड़ते हैं और उससे इतना दुर्गंध फैलता है। और उसके स्थान पर अगर वह दुग्ध इत्यादि किसी ज़रूरतमंद को दिया जाए तो उसका सर्वथा लाभ होता है। इसीलिए उन्होंने लिखा कि हर प्रकार से पत्थर की पूजा करने वाले जितने भी लोग हैं उन सबको मूर्ति पूजा त्यागने योग्य है। और जिन्होंने पत्थर की मूर्ति की पूजा की है, करते हैं और करेंगे, वो ऊपर जो दोष बताए, ऊपर जो नुकसान बताए, वो न उनसे बच पाए थे और न बचे हैं अभी और न भविष्य में बचेंगे।
तो ये स्वामी दयानंद जी का मत है। उनसे पहले किसी भी आचार्य ने मूर्ति पूजा के विरुद्ध इतने खुले ढंग से कभी नहीं कहा था, जबकि अशिक्षित Hindu समाज आज भी मूर्ति पूजा के उसी प्रपंच में उलझा हुआ है और जो शिक्षित समाज है वो उससे उदासीन है। जबकि शिक्षित समाज का ये कर्तव्य होना चाहिए कि वह अशिक्षित समाज तक इस शिक्षा को पहुंचाए, इस ज्ञान को पहुंचाए। उनकी दृष्टि में यदि कोई मूर्ति पूजा करता है तब भी कोई हानि नहीं होती। वो लोग जो शिक्षित लोग हैं वो कहते हैं कि मूर्ति पूजा करने पर भी कोई हानि नहीं है और नहीं करता है तो भी कोई पाप नहीं है। यदि किसी मंदिर पर पहुंच गए तो उसके द्वार पर होकर के निकलते हैं तो मूर्ति को सिर झुका देते हैं, नहीं तो मूर्ति पूजा से उनका कोई विशेष लेना देना नहीं होता है। यदि किसी मूर्ति पूजक ने मूर्ति को ईश्वर के ध्यान का एक साधन सिद्ध करना चाहा तो उसकी हाँ में हाँ मिला देते हैं और कोई इसके विरुद्ध कहता है तो उसको भी स्वीकार कर लेते हैं। आज की शिक्षित समाज का यह सिद्धांत है। धर्म किसी भी जाति अथवा देश के उत्थान और पतन का प्रधान कारण होता है। इसीलिए चाणक्य ने अपने नीति सूत्र में सबसे पहले कहा, सुखस्य मूलम धर्म। तो ये जो सिद्धांत है, धर्म जाति और देश के उत्थान का कारण होता है, जिसे आज या कल भविष्य में सबको मानना पड़ता है। अब जो लोग पश्चिमी सभ्यता के प्रभाव में बहते जा रहे हैं, धार्मिक उत्थान के कारण ही ये भारतवर्ष देश का, भारत जो देश है वो संसार का सिरमौर बन सकता है भविष्य में। इससे पहले भी धार्मिक कारणों से ही भारत विश्व का सर्वश्रेष्ठ देश था। सभी लोग यहाँ पर आया करते थे, शिक्षा लिया करते थे। धार्मिक कारणों की वजह से ही, धर्म का सही प्रचार होने से ही प्राचीन काल में भारत में उस समय विश्वविद्यालय थे, जबकि ऑक्सफोर्ड जैसी कोई विश्वविद्यालय दुनिया में नहीं थी। तब भी भारत में नालंदा, तक्षशिला और विक्रमशिला नाम से विश्वविद्यालय चलते थे और जहाँ की दूर दराज देश विदेश के लोग आकर के शिक्षा लिया करते थे। और धार्मिक पतन ने ही आज भारत को इस अधोगति के गड्ढे में ले जा कर के डाला। स्वामी दयानंद जी संपूर्ण भारतवर्ष को उस गड्ढे से, उस गर्त से बाहर निकालना चाहते थे। उनसे पहले के भी जितने संत हुए, जिनका नाम हमने ऊपर लिया, दादू संत तुकाराम जी, ज्ञानेश्वर जी, समर्थ गुरु रामदास जी, नानक देव जी, कबीर जी, वो सभी भारत को उस पतन के गड्ढे से बाहर निकालना चाहते थे, लेकिन कोई भी पूर्ण रूप से सफल नहीं हो सका। इसी तरह से उनके बाद नाम आता है महात्मा गांधी जी का। महात्मा गांधी जी भी एक महापुरुष हुए। वैसे तो उनका कार्यक्षेत्र राजनीति में रहा, लेकिन फिर भी समय समय पर उन्होंने अपना धार्मिक विचार व्यक्त किया। लेकिन उन्होंने क्या किया, क्योंकि उन्होंने प्राचीन धार्मिक ग्रंथों का विशेष अध्ययन नहीं किया था और उन्होंने अपने ग्रंथ में ये भी लिखा कि मुझे संस्कृत भाषा का ठीक से ज्ञान नहीं है, तो उन्होंने अपना विचार व्यक्त किया। कहते हैं कि सभी धर्म ईश्वर प्राप्ति के साधन हैं और ठीक है। इसलिए उन्होंने कभी भी अपने किसी भी धार्मिक विचार पर अपनी निर्भीक सम्मति नहीं दी।
और महात्मा गांधी जी के विचारधारा का कोई अनुयायी दे भी नहीं सकता, क्योंकि उनका विषय राजनीतिक था। एक बार महात्मा गांधी जी के जीवन में क्या हुआ कि वो स्वयं मूर्ति पूजक तो नहीं थे, न उनका विश्वास था, लेकिन उसे करने पर वो पाप भी नहीं समझते थे। उन्होंने अपने लेख में इस बात को स्पष्ट किया। उन्होंने लिखा कि एक भाई ने मुझे अखबार की एक कटिंग भेजी, उसमें खबर है कि मेरे नाम का एक मंदिर बनाया गया है और उसमें मेरी मूर्ति की ही पूजा की जाती है। इसे मैं मूर्ति पूजा का बेढंगा रूप समझता हूँ। जिसने ये मंदिर बनाया उसने अपने पैसे बर्बाद किए, गांव के भोले भाले लोगों को गलत रास्ता दिखाया और मेरे जीवन का गलत खाका खींचकर मेरा अपमान किया। इससे मूर्ति पूजा का अर्थ सिद्ध नहीं होता, उल्टे अनर्थ होता है। तो इस तरह से उनके विचार कुछ हद तक समझे जा सकते हैं। इस तरह से समय समय पर जितने महापुरुष हुए उन्होंने मूर्ति पूजा का खंडन किया। जितने भी महापुरुष मुगल काल के बाद हुए उन्होंने। लेकिन आज भी लोग क्या करते हैं, जिन महात्मा गांधी ने स्पष्ट रूप में से मना किया, आज उनकी समाधि पर जाकर के एक चबूतरा सा बना दिया है। वहाँ पर प्रत्येक दिन फूल, मालाएं और रुपए पैसे चढ़ाए जाते हैं। उस समाधि पर जहाँ एक और महात्मा गांधी जी का ताम्र चित्र रखा है और उसको समाधि की भांति फूल और रुपए वैसे ही चढ़ाते हैं जैसे कि लोग मूर्तियों पर चढ़ाते हैं। समाधि और ताम्र चित्र के सम्मुख लोग न केवल हाथ जोड़ करके सिर झुकाते हैं और उन्हें साष्टांग दंडवत भी करते हैं। वहाँ मंदिरों की भांति एक पुजारी भी रहता है जो चित्र के फूलों से ढक जाने पर उन्हें उसके ऊपर से हटा करके दूसरे दर्शकों को मूक भाव से फूल चढ़ाने के लिए आह्वान करता रहता है। जबकि महात्मा गांधी ने स्वयं अपने जीवन काल को रहते हुए, अपने जीवित रहते हुए अपनी पूजा करने के लिए पूर्ण रूप से मना किया था। इसी तरह से मूर्ति पूजा चला करती है। आज वर्तमान में भी स्थान स्थान पर ऐसी समाधियां, मूर्ति और मंदिरों की स्थापना हो रही है। और ये असंभव नहीं है कि महात्मा गांधी, महात्मा बुद्ध जी की भांति उनकी स्पष्ट आज्ञा और इच्छा के विरुद्ध कहीं ना कहीं मूर्ति पूजा चल पड़े। हमारे देश के बड़े बड़े गांधी भक्त नेता भी आज इसे रोकने के स्थान पर प्रत्यक्ष या फिर परोक्ष रूप से इसे प्रोत्साहन देते हैं। वे समझते हैं कि इससे गांधी जी के प्रति लोगों की भक्ति भावना जागृत होगी और लोग उसका अनुसरण करेंगे। जबकि मूर्ति पूजा का इतिहास ये स्पष्ट रूप में बताता है कि ये जो उनकी धारणा है वो दुराशा ही होगी। उनकी मूर्ति पूजा करने से महात्मा गांधी जी के अंदर जो अहिंसा का, त्याग का गुण था वो उनके अंदर नहीं आने वाले। अगर गुण आने होंगे तो उनके जीवनी के बारे में सुन करके, उनके उपदेशों को सुन करके भी आना होगा, क्योंकि महात्मा गांधी ने जब स्वयं अपने हाथ से लिखी हुई पत्र में इस तरह से मूर्ति पूजा की खंडनी की है तो फिर कोई महात्मा गांधी के सम्मान के नाम पर उनकी कही हुई बात को कैसे नकार सकता है।
तो धर्मप्रेमी सज्जन वृंद, ये था मूर्ति पूजा और मुगल काल तथा उसके बाद में मूर्ति पूजा के संबंध में संत और महापुरुषों के विचार, जिनको हमने आज सुना, जिनके विषय में आप विचार करें। अब अगली चर्चा में हम सुनेंगे कि Nijanand दर्शन, जिनके प्रमुख धर्मग्रंथ श्रीमुखवाणी, श्री Kulzam-Swaroop तथा श्री बीतक साहेब हैं, वे मूर्ति पूजा के विषय में क्या कहते हैं। आज के लिए मैं अपने शब्दों को यहीं विराम देता हूँ। Pranam.